Saurabh ITI YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JSW की तरफ से जो अप्रेंटिसशिप निकल के आई है उसे से रिलेटेड ये पूरा वीडियो रहने वाला। तो वीडियो जो है आपके लिए हम बना रहे हैं क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे या जो है मैसेज कर रहे थे व्हाट्सएप पर कि जो है JSW की वैकेंसी आई हुई है कि नहीं। तो अभी इसके पहले जो वैकेंसी आई हुई थी उसमें जो है कुछ कैंडिडेट एलिजिबल नहीं रहे थे। तो ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया रहने वाली है और उसका जो है आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो कैसे जो है आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है और उसके बाद जो है फॉर्म की ऑनलाइन लिंक वगैरह ये सारी चीज़ें आपको कहाँ से मिलेंगी, तो वीडियो में आप बने रहें, सारी चीज़ें हम आपको बताएँगे। जैसे आपको पता है इस चैनल पे जो है ITI related, railway apprenticeship से रिलेटेड हम सारी जानकारी देते हैं। तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और उसके बाद जो है आने वाले जितनी भी वैकेंसी वगैरह हैं हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अब बात कर लेते हैं, हम बता देते हैं इसकी जो डिटेल है वो डिटेल के बारे में। तो ये जो है अप्रेंटिसशिप की बात करें तो ये अप्रेंटिसशिप जो है विजयनगर कर्नाटका की तरफ से निकल के आई है। ये इसमें जो है ऐसा कुछ भी नहीं है कर्नाटक के कैंडिडेट या अ, किसी भी स्टेट, एक ही स्टेट के लिए वैकेंसी है। ये जो है ऑल इंडिया की वैकेंसी है और उसके बाद जो है इसका एक फॉर्म आपको फिल करना पड़ेगा। इसमें जो है अप्रेंटिसशिप स्टाइपेंड और अदर बेनिफिट ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएँगी। अप्रेंटिसशिप जो है आपकी वन ईयर की रहने वाली है। स्टाइपेंड की बात करें तो आपको ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये स्टाइपेंड मिलने वाला है। इसकी बात करें तो इसके पहले जो है स्टाइपेंड इसका JSW का नौ हज़ार तक था, अब लेकिन जो है ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये स्टाइपेंड मिलने वाला है अप्रेंटिसशिप जो कैंडिडेट करते हैं। तो अप्रेंटिसशिप करने के बाद ये बेनिफिट है कि जो कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप करेंगे उनके मार्क के बेस पर ये और उसके परफॉर्मेंस के बेस पर उनको परमानेंट भी हायर किया जा सकता है। इसमें जो है एक साल में आपको चौदह छुट्टी यानी पेड लीव मिलेंगी, यानी चौदह छुट्टी मिलने वाली है। इसमें जो है आपको कैंटीन, ट्रांसपोर्टेशन ये सारी चीज़ें आपको फ्री मिलने वाली हैं। और उसके बाद जो है बात करें तो इसमें वर्किंग आवर की, तो वर्किंग आवर आपको आठ घंटे रहने वाले हैं। और उसके बाद जो है वीक में आपको छः दिन वर्क करना पड़ेगा और एक हॉलीडे मिलेगा, यानी कि जो है संडे ऑफ रहेगा और उसके बाद सिक्स डे वर्किंग आपकी रहेगी। इसका जो है आपको गूगल फॉर्म फिल करना पड़ेगा। गूगल फॉर्म फिल करने के लिए आपको सिंपल जी से जो है क्या करिएगा, हमारी वेबसाइट पे चले जाइएगा Saurabh I T dot com. उस पर जाने के बाद आपको बता देते हैं, जैसे आप जाएँगे गूगल पे सर्च करेंगे Saurabh I T dot com, इस तरह का पेज ओपन होके आएगा। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद लेटेस्ट अप्रेंटिसशिप में जाएँगे, जहाँ यहाँ दिया हुआ है J S W steel I T I requirement 2024। इस पे आप जैसे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद कुछ जो है इस तरह का इंटरफेस आता है।
इसमें जो है सारी डिटेल आप पढ़ सकते हैं। जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद जो है यहाँ पे दिया हुआ है लिंक, यानी कि जो है थोड़ा और से नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ दिया हुआ है JSW steel online apply link. तो जो है यहाँ रजिस्ट्रेशन लिंक है, इस पर आप क्लिक करते हैं तो जो है फॉर्म ओपन होके आता है। तो फॉर्म में जो है सिंपल से ईमेल एड्रेस अपना डालना और उसके बाद नेम डालना, नेम के बाद फादर नेम, फादर नेम के बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर यानी कि जो है अपना मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद जो है आपके पास दूसरा नंबर भी है वो भी डाल सकते हैं। आप मेल हैं फीमेल, क्योंकि जो है ये वैकेंसी मेल और फीमेल दोनों के लिए रहने वाली है। इसमें मेल या फीमेल वो सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको, आधार नंबर, आपकी एज कितनी हो गई वो डालना है, क्योंकि जो है चौबीस साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आधार नंबर, एज कितनी हो गई आपकी, क्वालिफिकेशन आपने ITI कर रखी है, ITI पे आप जस्ट क्लिक करेंगे। ट्रेड की बात करें तो फिटर है, इलेक्ट्रीशियन है, वेल्डर है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, एमएमई है और उसके बाद instrument mechanic, sheet metal worker, COPA या अदर किसी ट्रेड से हैं तो आप वो सिलेक्ट करना पड़ेगा। पास आउट ईयर और उसके बाद ITI कॉलेज नेम और उसके बाद आपका वेट कितना रहने वाला है, क्योंकि 40 से लेकर 45 के बीच से कम है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। इसमें हाइट आपको सिलेक्ट करनी है। स्टेट की बात करें तो सारे जो है 20 इस यानी कि जो है सारे स्टेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। इसके बाद जो है जैसे आप अप्लाई कर देते हैं, यहाँ डिस्ट्रिक्ट नेम, फुल एड्रेस अपना डालना है और उसके बाद जो है यहाँ आप इंटरेस्टेड हैं तभी फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको यस करना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। ये आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा और उसके बाद कुछ दिन बाद आपके पास मेल आएगी। मेल में आपको मेल चेक करते रहना है कि फॉर्म जो है आपका सिलेक्ट हुआ है या नहीं। आप जैसे ही आपके पास मेल आती है तो कुछ इस तरह का मेल आता है। बात करें तो आपको मेल दिखा देते हैं। कुछ आपके पास इस तरह का मेल आता है, यानी you are short listed for ITI apprenticeship JSW limited Vijayanagar Karnataka. तो जो है ये वैकेंसी है, तो इसमें आप जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए।